अभी देखना यहाँ पर ये देखिए एप्पल आई, देखिए एप्पल वाली आईडी आ गई ना, यहाँ पर कोई स्क्रीन मांगी नहीं इसने, एक्टिवेशन स्क्रीन ही हटा दी इसने यहाँ से। सिंपली आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। और
सो गाइज इस वीडियो में हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि आप iCloud को किस तरीके से बाईपास कर सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर प्रैक्टिकल बताऊंगा, ठीक है। लेकिन iCloud को बाईपास करने के लिए यहाँ पर हमारे पास दो तरीके होते हैं। पहले तरीका ये होता है कि अगर आपके पास बिल है, अगर आपके पास बिल है तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप एप्पल केयर पे कॉल लगाएंगे, यहाँ पर नंबर आ रहा होगा, एप्पल केयर पे कॉल लगाने के बाद उनको बोलेंगे भाई हमारा iCloud लॉक लग चुका है, हम आईडी पासवर्ड भूल चुके हैं। वो आपको बिल मांगेंगे, भाई बिल दे दो। आप जैसे ही उनको बिल सेंड करोगे सिंपली वो क्या करेंगे, आपका एक हफ्ते का टाइम लेंगे और मैंने ऊपर वीडियो बना रखी है, सिंपली वो स्टेप्स फॉलो करेंगे, आपका iCloud लॉक हट जाएगा। लेकिन अगर आपके पास बिल नहीं है और दूसरी कैटेगरी में वो बंदे आते हैं जिन्होंने सेकंड हैंड फोन ले लिया गलती से और उनका iCloud लॉक लगा हुआ मिल गया उनको, या उन्होंने साइन आउट नहीं करवाया, उनके लिए तो बेचारों के लिए यूजलेस है ना iPhone, तो वो क्या कर सकते हैं, वो ये सेकंड स्टेप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर वो बंदे हैं कि भाई जिनके पास बिल भी खो चुका है और आईडी पासवर्ड भी भूल चुके हैं, लेकिन वो अपना iPhone जो है वो यूज करना चाहते हैं, उनके लिए भी ये है। अब ये चीज करने के लिए हम क्या करते हैं, सिंपली iCloud की जो स्क्रीन आती है ना, वो चीज उसी को ही हम उड़ा देते हैं, मतलब जो iCloud की एक्टिवेशन स्क्रीन आती है उसको हटा देते हैं। तो डायरेक्टली वो बंदा जैसे फोन स्टार्ट करता है तो वो होम स्क्रीन पे रिडायरेक्ट हो जाता है, ठीक है, और वो फोन यूज कर सकता है। ये काम करने के लिए आपको iPhone को जेल ब्रेक करना पड़ता है, ठीक है। जेल ब्रेक करने के लिए यहां पर आपके पास कुछ मॉडल्स ही जेल ब्रेक हो सकते हैं अभी के लिए, जिनके अंदर ए सेवन चिप है, चिप से लेकर ए इलेवन चिप तक मॉडल जो है वो बाईपास हो सकते हैं, मतलब जेल ब्रेक हो सकते हैं। अब इनके अंदर कौन कौन से मॉडल आते हैं, iPhone 5s से लेकर iPhone 10 तक के अंदर जितने भी मॉडल आते हैं वो सारे बाईपास हो सकते हैं। मतलब iPhone 5s, 6, 6 plus, 6s, 6s plus, 7, 7 plus, 8, 8 plus, iPhone 10, ये सारे मॉडल जो है वो iCloud bypass हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये जेल ब्रेक भी हो सकते हैं, ठीक है। अब आपको एक चीज जरूरी जाननी है कि अगर आप जेल ब्रेक कर लेते हैं, मतलब iCloud को बाईपास कर लेते हैं फोन को इस तरीके से, इसमें क्या होता है कि आप सिम नहीं यूज कर सकते अपने iPhone के अंदर, मतलब सिम नहीं यूज कर सकते तो कॉल भी नहीं होगी, बाकी सारे काम कर सकते हैं, वाईफाई के थ्रू आप सारे काम कर सकते हैं, ठीक है। इस बात का जरूर ध्यान रखना है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई लेकिन अभी तो हम ये तरीका आजमा रहे हैं, तो क्या ये परमानेंट हो जाएगा, मतलब परमानेंट ही सिम नहीं चलेगी? ऐसा नहीं है। जब आपका बिल मिल जाए, iPhone का बिल मिल सकता है भाई, कभी भी बिल मिल सकता है आपको। मान लो अभी आपको ये तरीका यूज कर रहे हैं, एक साल बाद आपका पता लगा कि किसी रूम में से बिल मिल गया, या आपने किसी को फोन लगाया भाई उसके पास बिल पड़ा हुआ था तो आपने बिल ले लिया, तो आप क्या करेंगे, सिंपली फोन को रीसेट कर लेंगे, जैसा था वैसे ही हो जाएगा। फिर बिल दे देना आप एप्पल केयर वालों को, वो आपका एक्टिवेशन अनलॉक कर देंगे सिंपली, ठीक है। और जैसा था फोन सिम विम सब चलने लगेगी। ये जेल ब्रेक करने के बाद आप सिंपली फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं, जैसा था वैसा ही हो जाएगा फोन, फिर दोबारा iCloud लॉक मांगेगा, पर आपके पास बिल होगा, उस टाइम आप बिल दे देंगे तो हो जाएगा। अब जल्दी से इसकी प्रैक्टिकल वीडियो देख लेते हैं।
सो गाइस डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको, यहाँ पर जाना है और सिंपली फ्री ट्रायल पर डाउनलोड कर लेना है। ये विंडोज़ के लिए डाउनलोड करके दिखाऊंगा मैं आपको, सिंपली विंडोज़ में आपको डाउनलोड कर लेना है। कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा, सिंपली यूएसबी कनेक्ट कर लेनी है अपने iPhone से एंड एक्टिवेशन अनलॉक पर करना है क्लिक।
यहाँ पर आपको सिंपली स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। सिंपली डिवाइस कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर वही डिस्क्लेमर आएगा जो मैंने आपको पहले बताया कि इसके अंदर सिम नहीं चलेगी, बाकी सब चलेगा। ओके कर देना है एंड यहाँ पर ये आपके डिवाइस को खुद ही पता लगा लेगा और यहाँ पर जेल ब्रेक का सॉफ्टवेयर जो है वो आपके कंप्यूटर के अंदर डाउनलोड कर देगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ से अब आपको अपनी पेन ड्राइव जो है वो सेलेक्ट करनी है। पेन ड्राइव के अंदर ही आपका जेल ब्रेक सॉफ्टवेयर जो है वो बूट होगा, ताकि वो जो है फिर ये देखिए हमने पेन ड्राइव सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पर येस के बटन पर करा क्लिक। अब ये पेन ड्राइव जो है वो खाली होनी चाहिए आपकी, सिंपली पेन ड्राइव के अंदर ये जेल ब्रेक सॉफ्टवेयर बूट कर देगा। अभी यहाँ पर आपको सारे स्टेप्स जो है वो फॉलो करने जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं। आप सिंपली पीसी को करना है रीस्टार्ट। पीसी को रीस्टार्ट करने के बाद बूट लोडर मेन्यू आपको खोलना है। F twelve F twelve F twelve F twelve दबा के रखना है आपको। सिंपली एफ ट्वेल्व दबाएंगे, कुछ इस तरीके से आपको बूट लोडर मेन्यू दिखेगा। अब यहाँ पे पेन ड्राइव वाले में चले जाना है जो हमने पेन ड्राइव में जेल ब्रेक सॉफ्टवेयर डाला है, ठीक है। जेल ब्रेक सॉफ्टवेयर पेन ड्राइव में डालने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। चेक राइन जेल ब्रेक के थ्रू हम कर रहे हैं। सिंपली अब आपको ऑप्शंस पे जाना है, ठीक है। ऑप्शंस पे जाने के बाद सिंपली एरो कीज से आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। ऊपर अलाउ आईपैड को कर देना है चेक, बिल्कुल एंटर कर देंगे इस पर, ठीक है। उसके बाद स्किप ऑल वीपीआर चेक को भी कर देना है, एंटर दबा के अलाउ। अब बैक आ जाते हैं। सिंपली बैक आने के बाद अब आपको स्टार्ट कर देना है ये जेल ब्रेक। सिंपली स्टार्ट कर देंगे, ओके पे बटन पे करेंगे क्लिक एंड नेक्स्ट कर देंगे। अब ये जो है ये आपके iPhone को रिकवरी मोड के अंदर डालेगा। रिकवरी मोड के अंदर डालने के बाद आपको उसको डीएफयू मोड में करना पड़ेगा। सारे स्टेप्स ये खुद ब खुद करेगा। जैसा कि देख सकते हैं iPhone रिकवरी मोड में आ चुका है। अब सिंपली आपको डीएफयू मोड में डालना है आपके iPhone को। वॉल्यूम डाउन बटन दबा के रखना है और पावर बटन दबा के रखना है, जैसा स्टेप्स ये बता रहा है, ठीक है। दोनों को हमने दबा लिया, प्रेस कर लिया। अब थोड़ी देर में आपको यहाँ पर पावर बटन को रिलीज़ कर देना है। हमने पावर बटन को रिलीज़ कर दिया, लेकिन वॉल्यूम डाउन दबा के रखा। अब यहाँ पे वॉल्यूम डाउन को भी छोड़ देना है। देखिए सिंपली वॉल्यूम डाउन को भी हम रिलीज़ कर देंगे, जैसे कि देख सकते हैं, ठीक है। वॉल्यूम डाउन को रिलीज़ कर दिया। अभी यहाँ पर जो है ये ऑटोमेटिकली जेल ब्रेक करना शुरू कर देगा आपके iPhone को, ठीक है। सारे स्टेप्स लिखे हुए आएंगे स्क्रीन के ऊपर। ये देखिए जेल ब्रेक होना चालू हो गया। दिखने में बहुत कूल लगता है ये चीज़। जेल ब्रेक हो जाएगा आपका iPhone, कोई दिक्कत नहीं आएगी। सिंपली फैक्ट्री रीसेट करेंगे, वापस ऐसा ही हो जाएगा आपका iPhone, ठीक है। ये देखिए जेल ब्रेक हमारा iPhone हो चुका है। अब आपको सिंपली दोबारा से वही स्टेप करने हैं, अनलॉक iPhone पे करना है क्लिक, स्टार्ट करना है, ये वही डिस्क्लेमर है सेम। अब की बार क्या करेगा, पकड़ लेगा कि आपका iPhone जो है वो जेल ब्रेक हो चुका है। तो अब की बार ना ये वाली एक्टिवेशन वाली स्क्रीन जो है वो हटा देगा, ठीक है। यहाँ से ये देखिए आपकी बार ना एक्टिवेशन वाली स्क्रीन हटा देगा, जो अभी आएगी ना एक्टिवेशन स्क्रीन वो अभी यहाँ से हटा देगा, क्योंकि इसको पता लग चुका है कि अब आपका iPhone जो है वो जेल ब्रेक हो चुका है। जैसा कि देख सकते हैं हटा दिया इसने। अब हम यहाँ पर कर देंगे बैक के बटन पर क्लिक और हम यहाँ पर सिंपली सेटअप कर लेंगे अपने iPhone को जैसे आप नॉर्मली करते हैं। और आप देखेंगे यहाँ पर कि एक्टिवेशन लॉक वाली स्क्रीन आएगी नहीं। ये देखिए टच आईडी वर्स आईडी सब हमने सेटअप कर ली। अभी देखना यहाँ पर ये देखिए apple आई, देखिए एप्पल वाली आईडी आ गई ना, यहाँ पर कोई स्क्रीन मांगी नहीं इसने, एक्टिवेशन स्क्रीन ही हटा दी इसने यहाँ से। सिंपली आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं और यहाँ पर ये देखिए हम होम स्क्रीन पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे सिंपली।